Good day to all of you. आप सभी ने पहले क्लास में इम्प्रेस के स्टैंडर्ड टूल बार के विकल्पों के बारे में सीखा। आइए अब पहले क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। स्टैंडर्ड टूल बार का उपयोग क्यों करते हैं? स्टैंडर्ड टूल बार का उपयोग आप मेन्यू बार के ऑप्शन को शॉर्टकट बनाकर उनका उपयोग करना सीखने के लिए करते हैं। इसमें आप उन ऑप्शन को दे सकते हैं जिसका उपयोग आप इम्प्रेस की फ़ाइल में ज़्यादा करते हैं, जैसे कि न्यू, ओपन, सेव, हाइपरलिंक इत्यादि के विकल्पों को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर रख सकते हैं। स्टैंडर्ड टूल बार के विकल्पों को हाइड और अनहाइड कैसे करते हैं? स्टैंडर्ड टूल बार के विकल्पों को हाइड और अनहाइड करने के लिए आप कंट्रोल बटन या फिर ड्रॉप डाउन ऑप्शन जो कि सामने चित्र में दिखाया जा रहा है उस पर क्लिक करके आप कस्टमाइज टूल बार विकल्प से उन ऑप्शन को हाइड और अनहाइड कर सकते हैं। आपको याद है डिस्प्ले ग्रिड क्या होता है? डिस्प्ले ग्रिड से आप अपने इम्प्रेस की स्लाइड पर बहुत से बिंदु अथवा ग्राफ की तरह अपने स्लाइड को देख सकते हैं। क्या आप जानते हैं चार्ट विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? चार्ट विकल्प से आप अपने एक्सेल के डेटा जैसे कि किसी का रिकॉर्ड, लिस्ट को इम्प्रेस के अंदर चार्ट विकल्प की मदद से दिखा सकते हैं। आप जानते हैं कि प्रिंट फ़ाइल डायरेक्टली विकल्प की मदद से क्या होता है? प्रिंट फ़ाइल डायरेक्टली विकल्प की मदद से आप अपने इम्प्रेस की फ़ाइल को डायरेक्ट प्रिंट कर सकते हैं। अब आप अपने कंप्यूटर को ऑन करें, फिर अपने इम्प्रेस की फ़ाइल को ओपन करें। आइए अब आज की क्लास को शुरू करते हैं। अब आप सभी पहली स्लाइड पर सामने दिए गए पैराग्राफ को देखकर टाइप करें। अब इस पैराग्राफ की फॉर्मेटिंग को करें। क्या आप सभी ने फॉर्मेटिंग को कर लिया है या नहीं? आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कि सभी फॉर्मेटिंग को कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं फॉर्मेटिंग कैसे करते हैं। फॉर्मेटिंग करने के लिए सबसे पहले टेक्स्ट लिखा होना चाहिए, जो भी आप टेक्स्ट पे फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं। उसके बाद आपको टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे टेक्स्ट को सेलेक्ट किया। आप सेलेक्ट किसी भी प्रकार से कर सकते हैं, कीबोर्ड से या माउस से या टच पैड से। सेलेक्ट करने के बाद फ़ॉन्ट स्टाइल को बदलने के लिए आप सभी फ़ॉन्ट नेम के ऑप्शन पे जहाँ पे ड्रॉप डाउन है वहाँ पे क्लिक करेंगे, बहुत सारे फ़ॉन्ट स्टाइल आ जाएँगे। आप इनमें से किसी भी एक स्टाइल को सिलेक्ट कर लें।
सेलेक्ट करने के बाद जो स्टाइल आप सेलेक्ट करेंगे, वह स्टाइल आपके टेक्स्ट या पैराग्राफ पे या लाइन पे आ जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो हमने फ़ॉन्ट स्टाइल को सिलेक्ट किया था, वही स्टाइल इस लाइन पे अप्लाई हो गया। फिर से दोबारा आप पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने पैराग्राफ को सिलेक्ट किया। अब हमें इसके साइज़ को बढ़ाना है तो इसके लिए फ़ॉन्ट साइज़ का ऑप्शन है, वहाँ के ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करना है। बहुत सारे नंबर आ जाएँगे। जितने नंबर को आप सेलेक्ट करेंगे, आपको जो फ़ॉन्ट स्टाइल है, उसी साइज़ में आ जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, मैं थर्टी टू को सिलेक्ट किया तो हमारा फ़ॉन्ट जो हमारा जो टेक्स्ट है वो थर्टी टू साइज़ में आ गया। फिर से आप टेक्स्ट को सेलेक्ट करें, लाइन को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद आप इसे अगर गहरा करना चाहते हैं तो बी पे क्लिक कर दें, बी से बोल्ड होता है। फिर से आप टेक्स्ट को सेलेक्ट करें, लाइन को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद सेलेक्ट करने के बाद अब हमें इस पर अंडरलाइन को अप्लाई करना है। तो हमने यू लिखे ऑप्शन पे क्लिक किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो लाइन पे अंडरलाइन अप्लाई हो गया। फिर से लाइन को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे लाइन को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद अब हमने इसके फ़ॉन्ट के कलर को बदलना है। तो इसलिए फ़ॉन्ट कलर के ऑप्शन पे जाएँगे, वहाँ पे ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करेंगे और कोई भी एक कलर को चूज़ कर लेंगे। तो आपका कलर, आपका जो टेक्स्ट उसी कलर में आ जाएगा जो आपने सेलेक्ट किया है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, फिर से एक लाइन को सेलेक्ट करें। लास्ट वाली लाइन को हमने सेलेक्ट किया यहाँ पे। ड्रॉप डाउन बटन पे विजुअल बटन पे क्लिक कर रहे हैं। हमने फिर से लाइन को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हम फिर से इसका फॉन्ट कलर को चेंज करेंगे। किसी हमने एक कलर को सेलेक्ट कर लिया और फिर जैसे हमने सेलेक्ट किया, वह टेक्स्ट उसी कलर का आ गया। इसके ऊपर हमने बुलेट्स लगाना था तो हमने यहाँ से बुलेट्स पर सेलेक्ट किया। तो आप देख सकते हैं जो पहली लाइन है उस पर बुलेट्स लग गया है। तो इस प्रकार से आप फॉर्मेटिंग कर सकते हैं।
अब एक और नई स्लाइड को लें। क्या आप बता सकते हैं न्यू स्लाइड को कितने तरीके से ले सकते हैं? अब आप न्यू स्लाइड को दो तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं। पहला, इम्प्रेस के मेन्यू बार के इंसर्ट ऑप्शन में जाकर स्लाइड विकल्प को सिलेक्ट करेंगे तो न्यू स्लाइड को इंसर्ट कर सकते हैं। दूसरा, आप अपने माउस या टच पैड के राइट बटन को क्लिक करके न्यू स्लाइड विकल्प को सिलेक्ट करेंगे, जिससे कि आप ने नई स्लाइड को इंसर्ट कर सकते हैं। अब आप इस स्लाइड पर ड्राइंग टूलबार की मदद से रेक्टेंगल बॉक्स को ड्रॉ करें और इस रेक्टेंगल की फॉर्मेटिंग को चेंज करें, जैसे कि सामने चित्र में दिखाया जा रहा है। अगर कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीख सकते हैं। आइए वीडियो की मदद से रेक्टेंगल के ऊपर सारी फॉर्मेटिंग करना सीखते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले एक नए स्लाइड को इंसर्ट करना है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमें नए स्लाइड को इंसर्ट करने के लिए स्लाइड पेन पे जाना है, वहाँ पे राइट क्लिक करना है, फिर ऑप्शन आ जाएगा, आपको न्यू स्लाइड ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप चाहें तो इंसर्ट मेन्यू का भी उपयोग कर सकते हैं, वहाँ से भी आप नए स्लाइड को इंसर्ट कर सकते हैं। हमने इंसर्ट मेन्यू की मदद से एक नए स्लाइड को हमने यहाँ पे इंसर्ट किया। अभी आप देख सकते हैं ये टाइटल स्लाइड है। इसको ब्लैंक स्लाइड में लाने के लिए आपको लेआउट ऑप्शन पे जाना है और ब्लैंक स्लाइड पे क्लिक कर देना है। जो आपकी स्लाइड है वो ब्लैंक हो जाएगी, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अब इसके अंदर अगर आपको कोई भी शेप को ड्रॉ करनी है तो उसके लिए ड्राइंग टूल बार पे जाएँ, वहाँ से किसी भी शेप को सिलेक्ट कर लें। हमें रेक्टेंगल ड्रॉ करना है। हमने रेक्टेंगल टूल की मदद से यहाँ पे इस तरीके के एक स्क्वायर हमने यहाँ पे ड्रैग किया। अब हम इस पर फॉर्मेटिंग करेंगे तो लाइन एंड फिलिंग की मदद से इसके अंदर फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। हमने सबसे पहले लाइन के स्टाइल को चेंज किया, फिर इसके विड्थ को हमने यहाँ से बढ़ाया, फिर हमने इसकी विड्थ को यहाँ से कलर चेंज करेंगे। हमने इसकी विड्थ के कलर, लाइन के हमने कलर चेंज किया। अब हमें इसके अंदर फिल करना है तो कलर के ऑप्शन पे जाके पहले हम स्टाइल को सिलेक्ट करेंगे। हमने यहाँ पे ग्रेडियंट ऑप्शन को सिलेक्ट किया। फिर ग्रेडियंट में बहुत सारे अलग अलग प्रकार के यहाँ पे स्टाइल दिए हुए हैं। हम इनमें से किसी भी एक स्टाइल को सेलेक्ट कर लेंगे। जिस भी स्टाइल को सेलेक्ट करेंगे वह स्टाइल, वह कलर स्टाइल जो हमारा ऑब्जेक्ट है उसके अंदर अप्लाई हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमने रेक्टेंगल के अंदर फॉर्मेटिंग करना सीख लिया।
अब आप सभी एक और स्लाइड को इंसर्ट करें और फिर स्लाइड पर पाँच बाई पाँच का टेबल इंसर्ट करें और इसके अंदर आप डेटा को टाइप करें। आइए वीडियो को देखकर इम्प्रेस की स्लाइड पर टेबल को बनाना सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं टेबल का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको टेबल इंसर्ट करना होगा। टेबल इंसर्ट करने के लिए सबसे पहले हम एक नए स्लाइड को इंसर्ट करेंगे। इसके लिए हमने स्लाइड पेन पे क्लिक किया, राइट राइट क्लिक, वहाँ पे न्यू स्लाइड ऑप्शन को सिलेक्ट कर लिया। जैसे ही हम न्यू स्लाइड पे क्लिक करेंगे, एक हमारे पास नया स्लाइड आ जाएगा। अब हमें टेबल इंसर्ट करना है तो स्टैंडर्ड टूल बार पे टेबल के ऑप्शन पे लेके जाएँ, वहाँ पे क्लिक कर दें। इस तरीके का एक इंसर्ट टेबल का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आपको जितने रो और कॉलम चाहिए उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, फिर ओके पे क्लिक कर दें। तो इस प्रकार से आपका एक टेबल इंसर्ट हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। आप यहाँ पे ब्लू कलर के डॉट देख सकते हैं। इससे आप टेबल के साइज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपको अपने पॉइंटर को वहाँ पर रखना है और इसे ड्रैग करना है। अब हम टेबल के अंदर टाइप करेंगे। सबसे पहले वाले सेल के अंदर हम क्लिक करेंगे। जो भी आपको इसके अंदर टाइप करना है, अगर कोई डिटेल्स लिखनी है तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो। हमने यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में सीरियल नंबर टाइप कर रहे हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने यहाँ पे सीरियल नंबर को टाइप किया। सेकंड कॉलम में हम नेम को टाइप करेंगे। आप भी यहाँ पे देख के नेम को टाइप कर सकते हैं। कोई से भी नेम जो आपको स्टूडेंट नेम या उनके डिटेल्स लिख रहे हैं तो आप उनके बारे में उनके नेम को आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने सेकंड कॉलम में नेम को टाइप किया। फिर थर्ड कॉलम पे क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे थर्ड कॉलम पे क्लिक करेंगे वहाँ पे कर्सर आ जाएगा। जो भी आपको डिटेल्स लिखनी है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि अभी जो थर्ड कॉलम है उसका साइज अभी कम है, हमें इसके साइज को बढ़ाना है तो अपने पॉइंटर को जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है लाइन के ऊपर रखें और उसे ड्रैग कर दें। ड्रैग करेंगे तो उसकी साइज थोड़ा सा बढ़ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। अभी हमने थर्ड कॉलम में क्वालिफिकेशन को टाइप किया। आप चाहें तो यहाँ पे क्लास भी लिख सकते हैं, आपकी मर्जी है आप यहाँ पे क्या टाइप करना चाहते हैं। हमने क्वालिफिकेशन में हम इन स्टूडेंट्स की यहाँ पे क्वालिफिकेशन यहाँ पे टाइप कर रहे हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
हमने यहाँ पे क्वालिफिकेशन को टाइप कर दिया, फिर अगले कॉलम में इसके भी हम साइज़ को बढ़ाएँगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमें अपने कर्सर को, पॉइंटर को हमें लाइन पे रखना है और उसको ड्रैग कर देना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इसे राइट साइड में ड्रैग किया। अभी हम यहाँ पे ईमेल आईडी टाइप कर रहे हैं। आप चाहें तो मार्क्स या फिर रिजल्ट इस तरीके का आप लिस्ट बना सकते हैं। अगर आपको, आप चाहें वीडियो में देख के भी जो जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है आप वैसे टाइप कर सकते हैं। यहाँ पे ईमेल आईडी टाइप करें। यहाँ पे हम इन स्टूडेंट्स की ईमेल आईडी एक हमने वैसे ही आप लोगों को दिखाने के लिए यहाँ पे इस तरीके की हमने ईमेल आईडी टाइप किया है। आप चाहें तो इस तरीके की लिस्ट बना सकते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे फोर्थ जो चौथी कॉलम है हमने वहाँ पे ईमेल आईडी को टाइप किया। फिर अगले कॉलम को सिलेक्ट करेंगे और फिर लास्ट वाले कॉलम को भी लाइन पे रख के वहाँ पे ड्रैग कर दिया। फिर हम अगले कॉलम को सिलेक्ट करेंगे और वहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर को टाइप करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर लिख सकते हैं, ये जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हम एक एग्जाम्पल के हम यहाँ पे एग्जाम्पल के द्वारा यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है कि यहाँ पे हमने वन टू थ्री फोर इस तरीके से हमने यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर टाइप किया है। और आखिरी वाले सेल में भी हमने यहाँ पे कुछ नंबर टाइप्स किए। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि हमने टेबल के माध्यम से हमने एक लिस्ट बनाया है, एक डिटेल्स बनाया है। तो इस तरीके से आप भी टेबल के द्वारा कोई भी लिस्ट, किसी तरह की अगर आपको जानकारी टाइप करना है, रिजल्ट बनाना है तो आप बना सकते हैं। तो इस प्रकार से आप टेबल का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप टेबल के डिजाइन को चेंज कर सकते हैं?
आइए अब वीडियो की मदद से टेबल के डिज़ाइन को चेंज करना सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से टेबल में डिज़ाइन करना सीखें। सबसे पहले जिस स्लाइड पे आपने टेबल को बनाया उस स्लाइड को सिलेक्ट करें और फिर टेबल को सिलेक्ट कर लें। जैसे आप टेबल को सिलेक्ट करेंगे तो आप राइट साइड में टेबल की प्रॉपर्टी देख सकते हैं और उसके नीचे टेबल डिज़ाइन को देख सकते हैं आप। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग प्रकार के टेबल डिज़ाइन है। जिस डिज़ाइन में भी आप अपने टेबल को लाना चाहते हैं, आप उस डिज़ाइन को सिलेक्ट कर लें। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे अलग अलग प्रकार की डिज़ाइन है। हम अलग अलग डिज़ाइन पे क्लिक करें तो टेबल उसी डिज़ाइन में आ जा रहा है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने एक स्टाइल को सेलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं हमारा टेबल उसी डिज़ाइन में आ चुका है। तो इस प्रकार से आप टेबल की डिज़ाइन को चेंज कर सकते हैं। एक और स्लाइड को इंसर्ट करें, फिर इस स्लाइड पे आप हाइपरलिंक के द्वारा किसी और फ़ाइल का लिंक दें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं हाइपरलिंक को कैसे लगाते हैं। अब जिस भी स्लाइड पे आप हाइपरलिंक इंसर्ट करना चाहते हैं, आप उस स्लाइड पे लगा सकते हैं। हमने यहाँ पे एक नए स्लाइड को इंसर्ट किया क्योंकि हमें न्यू स्लाइड पे हाइपरलिंक को लगाना है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे नई स्लाइड को इंसर्ट किया। फिर अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के शॉर्टकट ऑप्शन जो हाइपरलिंक का बना हुआ है, वहाँ पे लेके जाएँगे, वहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो एक बॉक्स आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे डॉक्यूमेंट ऑप्शन पे क्लिक करें, फिर ओपन फ़ाइल जो येलो कलर का बॉक्स बना है वहाँ पे क्लिक कर दें। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ जाएँगे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। आपने जिस भी लोकेशन पे अपने फ़ाइल को सेव किया है, वो आप यहाँ से ढूंढ सकते हैं। हमने डेस्कटॉप पे फ़ाइल को सेव किया था, इसलिए हमने डेस्कटॉप ऑप्शन को सेलेक्ट किया, वहाँ पे हमने फ़ाइल को सेव किया हुआ है, इसीलिए हमने एक फ़ाइल को यहाँ पे सेलेक्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर ओपन पे हमने क्लिक कर दिया। ओपन पे क्लिक करने के बाद अप्लाई पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे हमने अप्लाई पे क्लिक किया, जहाँ पाथ था वहाँ पर जो लोकेशन वो डिलीट हो गया, बाय डिफ़ॉल्ट वो हट गया वहाँ से। अगर आप क्लोज करेंगे तो हाइपरलिंक अप्लाई नहीं होगा। इसके लिए हमें दोबारा से फ़ाइल को ओपन करना है, उस फ़ाइल को दोबारा से सेलेक्ट करना है। हमने फिर से वहाँ ओपन फ़ाइल पे क्लिक किया, फिर से हम उस फ़ाइल को सेलेक्ट करेंगे।
हमने फ़ाइल को सेलेक्ट किया यहाँ से इम्प्रेस क्लास वन पीडीएफ। तो आप देख सकते हैं जहाँ पे पाथ लिखा हुआ है, उस फ़ाइल का यहाँ पे लिंक आ गया है। फिर हमने अप्लाई पे क्लिक किया, फिर क्लोज पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं उस फ़ाइल का लिंक इस स्लाइड पे यहाँ पे आ गया है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे लिंक बन के आ गया है। अगर आपको इस लिंक को ओपन करना है, कंट्रोल के बटन को प्रेस करके रखें और फिर एक बार लेफ़्ट बटन दबा दें। जैसे आप लेफ़्ट बटन दबाएँगे, वह फ़ाइल ओपन हो जाएगी। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने इस फ़ाइल को ओपन कर दिया। ये पीडीएफ की फ़ाइल है। अब इसे क्लोज कर दें। तो इस प्रकार से आप स्टैंडर्ड टूल बार के शॉर्टकट ऑप्शन के द्वारा आप हाइपरलिंक को अपने स्लाइड पे इंसर्ट कर सकते हैं, उसे अप्लाई कर सकते हैं। अब आप तीन और चार स्लाइड को कॉपी और पेस्ट करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो आप सभी वीडियो की मदद से देखकर करें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कॉपी और पेस्ट कैसे करते हैं। जैसे कि हमें स्लाइड थ्री और फोर को कॉपी करना है, इसके लिए हमने स्लाइड थ्री को सिलेक्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, और उसके बाद हमने कंट्रोल के बटन को प्रेस करके रखा और स्लाइड फोर को भी हमने सेलेक्ट कर लिया। तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों स्लाइड सेलेक्ट हो गया। अब अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के ऑप्शन पे लेके जाना है और यहाँ कॉपी लिखे ऑप्शन को क्लिक कर देना है। या तो आप चाहें इसके लिए shortcut command control plus C का भी उपयोग कर सकते हैं। उनको सेलेक्ट करने के बाद हमने कॉपी कर लिया है। अब इसी के जैसे लाने के लिए हमें पेस्ट करना है, तो स्टैंडर्ड टूल बार के पेस्ट ऑप्शन पे लेके जाएँगे और पेस्ट पे क्लिक कर देंगे या शॉर्टकट कमांड कंट्रोल वी कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फाइव, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइव और सिक्स दो स्लाइड आ गए जो थ्री और फोर की कॉपी है। थ्री और फोर के जैसे एक फाइव और सिक्स स्लाइड यहाँ पे आ गया, तो ये इसकी कॉपी हो गई। तो इस प्रकार से आप कॉपी और पेस्ट कर सकते हैं। अब आप अंडू करके दिखाएँ कि अंडू से क्या होता है, फिर उसके बाद रीडू का उपयोग करके बताएँ कि इससे क्या होता है। आइए वीडियो की मदद से देखते हैं अंडू और रीडू से क्या होता है। आइए वीडियो की मदद से अंडू रीडू करना सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे हम सबसे पहले अंडू पे क्लिक करेंगे। जैसे हम अंडू पे क्लिक करेंगे, जो हमने स्लाइड को इंसर्ट किया था वो हट जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, अभी यहाँ पे हमारे पास चार स्लाइड है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसको वापस लाने के लिए हम रीडू पे क्लिक करेंगे।
जैसे ही रीडू पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो स्लाइड पाँच छः वो यहाँ पे आ गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इसकी कॉपी बनाया था और उस कॉपी को हमने अंडू के माध्यम से हटा दिया था, फिर हमने रीडू के द्वारा इसे वापस लिया है। तो इस प्रकार से आप अंडू रीडू कर सकते हैं। अब आप सभी अपने स्टैंडर्ड टूल बार के कुछ विकल्पों को हाइड करके दिखाएँ, जैसे कि new, hyperlink, display grid, copy, paste, undo और रीडू। अगर कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से स्टैंडर्ड टूल बार के ऑप्शनों को हाइड और अनहाइड करना सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के जो ड्रॉप डाउन बटन जो राइट साइड में है, आपको वहाँ पे लेके जाना है। हमें किन किन ऑप्शंस को हाइड करना है वो हम यहाँ पे देख लेंगे। हमें न्यू के ऑप्शन को हाइड करना है, हाइपरलिंक के ऑप्शंस को हाइड करना है, डिस्प्ले ग्रिड ऑप्शंस को हाइड करना है और कॉपी और पेस्ट के ऑप्शन को हाइड करना है। इसके लिए हमें अब इस पॉइंटर को, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, हमें स्टैंडर्ड टूल बार के राइट साइड में लाएँगे। जो स्टैंडर्ड टूल बार जहाँ पे ख़त्म हो रहा है वहाँ पे ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करेंगे और कस्टमाइज टूल बार पे क्लिक कर देंगे। आप देख सकते हैं जो टूल बार का ऑप्शन है बाय डिफॉल्ट पहले से सेलेक्ट है और यहाँ पे टूल बार में स्टैंडर्ड ऑप्शन सेलेक्ट है, क्योंकि स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर ये शॉर्टकट ऑप्शन है। अब जिस जिस ऑप्शन को आपको हाइड करना है उसे आप अनसेलेक्ट कर दें। हमने न्यू के ऑप्शन को अनसेलेक्ट कर दिया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। जो ऑप्शन आपको हाइड करना है उसे हम अनसेलेक्ट करेंगे। हमने यहाँ पे कॉपी के ऑप्शन को अनसेलेक्ट किया, फिर पेस्ट के ऑप्शन को अनसेलेक्ट किया। यहाँ से स्क्रॉल इसे डाउन करेंगे, नीचे करेंगे, और भी ऑप्शन दिखाई देंगे आपको। कांट अंडू, कांट रिस्टोर, हमने इन दोनों ऑप्शंस को भी अनसेलेक्ट कर लिया। हाइपरलिंक ऑप्शन हमने इसको भी अनसेलेक्ट कर लिया, अनसेलेक्ट कर दिया हमने इसे भी। डिस्प्ले ग्रिड इसे भी हम अनसेलेक्ट करेंगे। जिस जिस ऑप्शन को हमें हटाना है हमने उस ऑप्शन को अनसेलेक्ट कर दिया वहाँ से। फिर ओके के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ये स्टैंडर्ड टूल बार के स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर ये ऑप्शंस अब आपको दिखाई नहीं दे रहे होंगे। ये सारे ऑप्शंस हाइड हो गए हैं।
तो इस प्रकार से आप स्टैंडर्ड टूल बार के ऑप्शन को हाइड कर सकते हैं। अब आप इस फ़ाइल को डेस्कटॉप पर सेव करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें फ़ाइल को डेस्कटॉप पर सेव कैसे करते हैं। आइए वीडियो के द्वारा सीखते हैं फ़ाइल को सेव कैसे करते हैं। इस फ़ाइल को सेव करने के लिए सबसे पहले आपको अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के सेव ऑप्शन पे लेके आना है। वहाँ पे क्लिक कर देना है। एक बॉक्स आ जाएगा जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर आप लोकेशन को सिलेक्ट कर लें, जिस लोकेशन पे आपको अपनी फ़ाइल को सेव करनी है। हमने यहाँ पे डेस्कटॉप को सिलेक्ट किया। आप किसी भी लोकेशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर जहाँ पे फ़ाइल नेम है, वहाँ पे क्लिक करें। जो भी पहले से लिखा हुआ है उसे डिलीट कर दें। जिस नाम से भी आप अपने फ़ाइल को सेव करना चाहते हैं, वह नाम यहाँ पे टाइप करें। हमने यहाँ पे इम्प्रेस क्लास टू टाइप किया। टाइप करने के बाद आपको सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना है। हमने यहाँ पे सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। अब आप टाइटल बार में देख सकते हैं, यह फ़ाइल इम्प्रेस क्लास टू के नाम से सेव हो गई है। आप चाहें तो डायरेक्टली कंट्रोल एस का भी उपयोग कर सकते हैं, जो इसका शॉर्टकट कमांड होती है। अब इस फ़ाइल को देखने के लिए जहाँ पे अपने फ़ाइल को सेव किया है, सबसे पहले सारी फाइल्स को मिनिमाइज करें और डेस्कटॉप पे ढूंढें कि आपकी फ़ाइल सेव हुई है या नहीं। यहाँ पर आप डेस्कटॉप पे देख सकते हैं, जो हमने फ़ाइल को बनाया था वो फ़ाइल यहाँ पे सेव हो चुकी है। तो इस प्रकार से आप स्टैंडर्ड टूल बार के शॉर्टकट ऑप्शन सेव की मदद से अपनी फ़ाइल को सेव कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि फ़ाइल को पीडीएफ में कितने प्रकार से कन्वर्ट कर सकते हैं? आप इम्प्रेस की फ़ाइल को दो तरीके से पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। पहला, मेन्यू बार के फ़ाइल ऑप्शन में जाकर एक्सपोर्ट एज पीडीएफ या एक्सपोर्ट विकल्प के द्वारा आप कन्वर्ट कर सकते हैं। दूसरा, आप स्टैंडर्ड टूल बार के पीडीएफ विकल्प जो कि सामने चित्र में दिखाया जा रहा है, इसके द्वारा आप कन्वर्ट कर सकते हैं। अब आप सभी अपनी फ़ाइल को स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से पीडीएफ की फ़ाइल में कन्वर्ट करके दिखाएँ। अगर आप सभी को पीडीएफ की फ़ाइल बनाने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से देखकर सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं अपने डॉक्यूमेंट को डायरेक्ट पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अपने डॉक्यूमेंट को डायरेक्ट कन्वर्ट पीडीएफ में करने के लिए सबसे पहले आपको अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के Shortcut option export as PDF directly पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेव करने का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे डायरेक्ट सेव करने का ऑप्शन आ गया। अब अपने फ़ाइल को जिस लोकेशन पे भी सेव करना चाहते हैं, उस लोकेशन को आप सेलेक्ट कर लें। यहाँ से हमने पहले ही डेस्कटॉप को सेलेक्ट कर लिया है। फिर फ़ाइल नेम में आप जो भी फ़ाइल नेम देना चाहते हैं, वे नेम टाइप करें और सेव पे क्लिक कर दें। तो हमने इम्प्रेस टू इम्प्रेस क्लास टू के नाम से हमने डेस्कटॉप पर पीडीएफ की फ़ाइल को बनाया। उसको देखने के लिए करंट फ़ाइल को मिनिमाइज कर दें और डेस्कटॉप पे चेक करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो में इम्प्रेस टू के नाम से फ़ाइल बना हुआ है। हमने इसको डबल क्लिक करके ओपन कर दिया। तो आप देख सकते हैं ये पीडीएफ की फ़ाइल बन चुकी है। अब आप इसके अंदर कोई भी एडिटिंग करना चाहें तो एडिटिंग नहीं कर सकते। ये सिर्फ़ आपको रीड करने के काम में आएगा। आप इसको सिर्फ़ देख सकते हैं। इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। फिर से अपने फ़ाइल पे आ जाएँ। टास्क बार में से अपने फ़ाइल को ढूंढें, उस पर क्लिक कर दें। आपकी फ़ाइल फिर से ओपन हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप पीडीएफ की फ़ाइल को डायरेक्टली बना सकते हैं। क्योंकि आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है, इसीलिए आप सभी अपने फ़ाइल को क्लोज करें और अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की कक्षा में आप सभी ने स्टैंडर्ड टूल बार के विकल्पों का रिवीजन किया, जैसे कि save, copy, paste, print, file directly, undo, redo और डिस्प्ले ग्रिड विकल्पों के बारे में अभ्यास किया।